किसी भी शुभ कार्यों में सर्वप्रथम भगवान श्री गणेश की पूजा की जाती है। कोई भी शुभ काम हो, सबसे पहले भगवान श्री गणेश की ही पूजा की जाती है। ऐसी मान्यता है कि सबसे पहले भगवान गणेश जी की पूजा करने पर वह काम जरूर सफल होता है और कार्य में होने वाली विघ्न बाधाएं भी दूर होती हैं, क्योंकि भगवान श्री गणेश को विघ्नहर्ता भी कहा जाता है और उनकी विशेष कृपा होती है। जिस पर भगवान गणपति मेहरबान होते हैं उनको किसी भी प्रकार की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता है, क्योंकि भगवान गणेश विघ्नहर्ता हैं, इसलिए इनकी कृपा से सारे दुख दर्द दूर हो जाते हैं। जो भी व्यक्ति भगवान गणेश की विधि विधान से पूजा करता है, भगवान श्री गणेश उनके सारे कष्ट हर लेते हैं और अपनी कृपा उस पर बनाए रखते हैं। भगवान गणेश उन पर बहुत मेहरबान होते हैं। जिस पर भगवान गणेश की विशेष कृपा होती है उन्हें और क्या-क्या लाभ मिलते हैं, अब ये भी देख लेते हैं। तो देखिए, हम भी ढेर सारा पैसा कमाएं और जीवन में सभी सुख सुविधाएं और ढेरों खुशियां मिले, ऐसा तो हम में से लगभग हर किसी का सपना होता है। हर व्यक्ति अपने जीवन में धनवान बनकर बेहतरीन लाइफस्टाइल जीना चाहता है। इसके लिए ही तो वो दिन रात मेहनत कर पैसे भी कमाता है। हालांकि कई बार कड़ी मेहनत के बाद भी हमें उसके अनुरूप परिणाम नहीं मिल पाते हैं, जिससे हमारे मन में निराशा होने लगती है, हम उम्मीद छोड़ देते हैं। यह स्थिति या तो किसी ग्रह की स्थिति ठीक न होने के कारण बनती है या फिर किसी वास्तु दोष के कारण होती है। परंतु इसके लिए भी शास्त्रों में कुछ उपाय बताए गए हैं, जिन्हें अपनाकर धन समृद्धि और रुपए पैसे से जुड़ी समस्याओं से हम भी छुटकारा पा सकते हैं। धन पाने के लिए या धनवान बनने के लिए शास्त्रों में कई सारे उपाय बताए गए हैं। इन उपायों के माध्यम से हमारे धन आने के रास्ते में जो अड़चनें आ रही हैं वो दूर हो जाती हैं। ये उपाय धन योग को प्रबल करती है और जल्द से जल्द हमारे dhan agman के रास्ते खुलने लग जाते हैं। आज की इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं ऐसे ही दो उपाय जो हमारे जीवन में आने वाली धन संबंधित सभी रुकावटों को खत्म करता है और dhan agman के द्वार खुलता है। धनवान बनने के लिए चांदी का हाथी बहुत ही शुभ माना जाता है।
चांदी का हाथी dhan agman के नए द्वार खोलता है। हाथी का संबंध विघ्नहर्ता गजमुख भगवान गणेश से है, इसलिए इनकी पूजा करना अत्यंत शुभ माना गया है। ऐसी मान्यता है कि इससे कभी धन की कमी नहीं होती। इसके लिए आप चांदी से बने हाथी को अपने घर में ला सकते हैं। चांदी से बना हाथी वास्तुशास्त्र के लिहाज से भी बेहद शुभ मानी जाती है। एक तो चांदी और ऊपर से हाथी, दोनों ही सकारात्मकता लाने का काम करते हैं, जिससे आपका भाग्य सुधरने लगता है। शास्त्रों के अनुसार चांदी से बना हाथी यदि घर में, दुकान में या ऑफिस में रखा जाए तो यह विभिन्न प्रकार के वास्तु दोषों को खत्म करता है। ऐसे कई कारण और वास्तु दोष तथा grah dosh होते हैं जिसकी वजह से dhan agman के मार्ग नहीं खुलते। यदि इन grah doshों को खत्म कर दिया जाए तो घर में माता लक्ष्मी का वास होता है। ऐसा माना जाता है कि भगवान श्री गणेश यदि आप पर प्रसन्न हो जाए तो लक्ष्मी अपने आप ही दौड़ी चली आती हैं, क्योंकि भगवान श्री गणेश को विघ्नहर्ता कहा जाता है और यदि उनकी कृपा मिल जाए तो dhan agman के रास्ते में जितनी भी विघ्न बाधाएं हैं वो सभी दूर होती हैं। छोटा या बड़ा किसी भी वजन का चांदी का हाथी यदि घर या ऑफिस की टेबल पर रख दिया जाए तो धन के योग बनने लग जाते हैं, जिससे तरक्की मिलती है और व्यवसाय या नौकरी संबंधित परेशानी भी नहीं आती। चांदी से बने हाथी को घर के उत्तर दिशा में रखना शुभ माना जाता है। तो पहला था dhan agman में विघ्न बाधाओं को दूर करने के उपाय। अब दूसरा है कि जिन लोगों के ऊपर भगवान श्री गणेश की विशेष कृपा होती है वो हर काम में निपुण और बुद्धिमान होते हैं। उन पर भगवान गणेश की ऐसी कृपा होती है कि उनके हर काम सफल होते हैं। इसके अलावा आत्मविश्वास की कभी कमी नहीं होती, इसलिए नियमित रूप से भगवान श्री गणेश की विधि विधान से पूजा अर्चना जरूर करनी चाहिए। इसके साथ ही जिन पर भगवान श्री गणेश की विशेष कृपा होती है उनका दिमाग बहुत तेज होता है। पढ़ाई लिखाई में वह बहुत तेज होते हैं और शिक्षा के क्षेत्र में इन्हें अधिक सफलता मिलती है। और ऐसे लोगों को, यानी कि जिन पर भगवान श्री गणेश की विशेष कृपा होती है, उनसे जीत पाना बहुत मुश्किल होता है। हालांकि ऐसे लोग स्वभाव से काफ़ी दयालु होते हैं। जो लोग कड़ी मेहनत करते हैं और शिक्षा के क्षेत्र में अपना नाम कमाना चाहते हैं, उन्हें नियमित रूप से भगवान गणेश का ध्यान अवश्य ही करना चाहिए, क्योंकि भगवान श्री गणेश ऐसे लोगों पर बहुत मेहरबान होते हैं।
तो ये थे भगवान श्री गणेश को प्रसन्न करने के दो visesh upay जिसे अपनाकर आप भी लाभान्वित हो सकते हैं। यदि वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और कमेंट में ganpati bappa की जय भी अवश्य ही लिख दीजिएगा ताकि उनकी कृपा हम सभी को मिलती रहे। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। जय श्री गणेश जी।